ये स्टुडेंट वैलकम वन सेगेंट टी यूर ऑनलेन क्लासियस बच्चिश वाले वीडियो में हम एक्सरसाइज तरी एका क्वेस्टन में फॉर डिटेल में समझेंगे और हमेशा की तरह मैं आपको बता दूँ कि जो मैंने प्रिवेस्ट वीडियो बनाए है और जो मैं ने यह जो नमबर समय दिए गया है ना यहां पर इनका किसी डिवाइड दिया जाए ताकि यह एक परफेक्ट इसक्वाइर नमबर बन जाए इन इच केस फाइंड था नमबर और यह भी पता लगा यह कि डिवाइड देने के पाद जो वह स्कॉयर बन रहा है तो किस नमबर का स स्कायर बन रहा है तो सेम को सेने को स्कीत रही मैं चाहता था कि उसी वीडियो में यह कवर हो जाए लिगे बहुत ज्यादा हमारा लंबा होगे था कि मैं आप वह डिटियल में समझाते जा रहा था हर को तो इसमें थोड़ा से लंबा हो गया था ठीक है तो यहां पर हम क्या करेंगे कि इसको भी समझेंगे अच्छे से और मैं एक एक कोशनी स्कीप करते जाओंगा ताकि आपका टाइम ही ज्यादा वेस्ट ना हो और आपको समझ में भी आ जाया ठीक है तो यह स्टार्ट करते हैं को फॉर का फस्ट कोशन सॉल्व करने से हैं देखको यह हमारा से देखको भी से देखको फाइब देखके कि लास्में इस यह 5 दिख रहा है इसका दो यह 5 से दो डिवाइद होई जाएगा तो यह जाएगा हमारा 5 3 15 उसे बाद फिर 5 15 7 में से 5 कट हो बजगया वह आगए जागर 25 बना देगा तो 55 25 फिर से 5 से कट हो रहा है 5 6 30 कितना फिर यह 3 से डिवाइड हो रहा है 3 के टेबल में 7 टाइम पे आता है हमारा कितना तो 21 और फिर लास्ट में यह अब हमारा 7 से डिवाइड हो रहा है क्योंकि 7 बंजा 7 हो जाता है तो इसके जो फैक्टर्स हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे आप इसको सभी को लिख लो 5 3 mystify family थी और मलटी पञें सए poking तो अब देखो अगर यहां पर एलेंगी यावाइड तो अगर हम इसको से डिवाइड देते हैं ठीके थो ठीक हो जाएगा तो फिर 7 का multiply कर देते उसी तरीके साथ यहां पर हमको divide भी करना पड़ रहा है तो एक ही 7 है extra में तो हम क्या करेंगे इसको 7 से divide देंगे ताकि हमारा पूरा-पूरा cut हो जाए जब 7 7 cut हो जाएंगे divide हो करके तो 5 का pair बन जाएगा और 3 का pair बन जाएगा तो यह हमारा perfect square हो जाएगा इसलिए में आप लिखेंगे so required number तेका कि जिस नंबर के में तलास है वो number कितना है वह number 7 यानि कि इसमें अगर हम बोग 7 को divide देते हैं तो यह हमारा perfect square बन जाएगा तो जब हम इसको 7 से divide देंगे तो जो हमारा new number बनेगा वो कितना बनेगा वो हो जाएगा 5 multiply 5 और फिर multiply 3 multiply 3 क्योंकि हमने इसको 7 से डिवाइड दे दिया तो 7 और 7 आपस में cut हो जाएंगे ठीक है यानिकि 7 हमारा साफ हो जाएगा तो इतना बन जाएगा बस इसी को क्या करना है इसकोर निकाल के बता देना है यह किसका स्कॉर है कि यह बन जाएगा हमारा 5 का स्कॉर मुल्टिप्लाइट 3 का स्कॉर यहां से स्कॉर को कॉमन ले लो तो हो जाएगा 5 multiply 3 का whole square और फिर ये 5-3 जा कितना हो जाएगा 15 यानि कि यह जो नए नंबर है वो 15 का square हो जाएगा इस तरीके सापको solve करने है यानि यह पहले वाली question में भी जैसे करते हैं वही रहता है पर हम multiply करते थे तो यहाँ पर 7 और लिखते हैं यहाँ पर काम और आसान हो जाता है यानि बच्चे जो जीरो में confused रहते हैं उनका अभी confusion दूर कर दिया जाता है यह देखो यह 5 है लास में तो 5 से डिवाइड हो जाएगा 5 जा 5 हो जाएगा 4 बज़ यह वह आगे जाकर किसे 40 बना देगा तो 5 जा 40 फिर यह 7 है तो 5 होगा और फिर यहां पर 7 में से 5 कट हो गया 2 बच गया वह आगे जाकर किसे 15 बना देगा तो 5 जा 15 अब यह हमारा 3 से कट हो रहा है 3 से कट लो 3 बंजा 3 3 2 जा 6 और 3 बंजा 3 हो गया देन अब यह हमारा किस से होगा 121 डारेट 11 से ही होगा क्योंकि मैं आपको बोला है न कि 2 से लेकर के 20 तक के सारे इसको अर्याद कर रहो वह बहुत जाद आपको काम आते हैं यहां पर किसी नंबर से कटनी होगा डारेट 11 से होगा और 11 से कितने टाइम पे होगा 11 टाइम पे 11 11 जा 21 होता है एंड लास्ट में यह 11 हो गया तो इसके जो फेक्टर हो जाएंगे 9075 के वो कितने हो जाएंगे 5 multiply 5 multiply 3 multiply 11 multiply 11 तो अब यहां यहां से 5 multiply 11 का यह पूरा-पूरा-पूरा कर लो तो 511 कितना हो जाएगा हमारा 55 हो जाएगा यानि कि जो नए नंबर बनेगा वह 55 का स्क्वार होगा देखा कितना सिंपल था से multiply की तरह यह बस यहां पर कट करके नंबर सो कम कर दिना है और यह कुछ और question लेते हैं जिसे में question 5 बताता हूं आपको हो जाएगा यहां पर डबल जिरो है ना यह डबल जिरो को सॉल्फ करते हैं देखो हमारा बस कितना है 4500 है यह भी ज्यादा मुस्किल कुछ नहीं रहता है देखो सब अगर आप सॉल्फ करना सीख गया ना तो कोई भी question आपके लिए मुस्किल नहीं अगर आपको solve करना नही ओचाएगा 45 और यह 00 जाएंगे फिर यह हमारे पास लास्ट में 0 पिर से 5-8 बलसी डिवाइट हो जाएगा 5-1 जा 5 हो जाएगा यहां पर कितना बजगी फोर बजगी हो आगे जबागे करके हिसे 50 बना देगा तो 5-8 जा 40 और यह फिर से 0 उतर गया बना दें फिर फिर कर लेते हैं छोटे नंबर से कर लेते हैं अब देखा आप तो से करना ही पड़ेगा तो भाद ने आपको तू से करनी पड़ेगा तो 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 फिर फेर निकल गया वह कितने देखं़ अबर सब पर यह गुदर जाए तो फिर में लिए कर बन रहा है यह तो सिंपल यहां पर लिख लिकवाई नंबर न वह कितना है है 5 है हमारा ठीक है अगर हम इसको 5 से डिवाइड देंगे तो यह हमारा completely perfect square बन जाएगा अब यह perfect square तो बन रहा है तो new number कौन सा हो जाएगा किसका square बनेगा वह जाने के लिए हम क्या करेंगे 5 का यह जो 5 बन रहा है 5 multiply 5 उसे बाद यह 3 3 बच जाएगा तो 3 multiply 3 और यह 2 2 बच जाएगा तो 2 multiply 2 इनको लिख लो और इनका multiply कर दो यह जाएगा 5 का square multiply 3 का square multiply 2 का square सभी को common ले लो 5 multiply 3 multiply 2 का whole square तो यह कितना जाएगा इस cancer यहां से 5 3 15 15 3 2 जा 30 यह जो नए नंबर बनेगा वो 30 का square रहेगा is that clear यह होगे हमारा को समर्फाइब इस आए का को समय और आपको सब्सक्राइब करके बता देता हूं जैसे लास्ट को सब्सक्राइब लेते हैं लास्ट के ना दिया हुआ और यह हमारा पास सब्सक्राइब लेने पड़ रहे हैं तो देखो डिवाइट का जो रूल है यहां पर भी रूल होता है ना अगर आप स्टार्टिंग में ले रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है यह जब आप दुबारा से टू डिजित ले होगे ना तब आपको क्या करना प अब यह किसी का İşवर तर्द की किसी से डिवैड होता है यह रख जितने भी हमारे 20 का इसrim का स्कूर और बहुतने हो जाधा घंड कर ना सब्सक्राइब penalty नई कि थेखो यहां पर दिमाग लगा झातर रहे है यहां पर संघाय व् aşOh और फिर multiply 13 दिया हुआ है, इतना हमारे पास है, अगर हम इसका multiply, divide किसे कर देते हैं, 2 multiply 3 से कर देते हैं, तो यह 2 से 2 कट हो जाएगा, यह 3 से 3 कट हो जाएगा, तो यह हमारा क्या बन जाएगा, फिर यह perfect square हो जाएगा, यहां पर 13 13 बज जाएगा, यानि कि 2 3 जा, अगर हम 6 से वो कितना है, 6 है, यानि अगर हम इसमें 6 का divide देते हैं, तो यह हमारा पूरा पूरा जो है न, cut हो जाएगा, और यह जो हमारा number है, वो perfect square बन जाएगा, ठीक है, तो रिक्वाइड नमबर 6 है, तो अब जब हम 6 से इसको divide देंगे, तो जो हमारा new number है, वो कितना हो जाएगा, ठीक है, तो यह कितना आजएगा हमारे यहां से, तूट का टेबल में हमारे पास 13 कितना आता है, 13 to 26, यानि कि जो नए नमबर हैगा, वो 26 का square रहेगा, इस तेडिकर से आपको इसको solve करना था, देखा कितना सिंपल है, तो मैंने हर टैप से questions में बता दिया, आपको जहां प largest number of two digits, which is a perfect square, two digits का वो बड़ा से बड़ा नमबर बताना है, जो कि एक perfect square हो, ठीक है, तो कौन से ऐसा नमबर है, तो देखते हम यहां पर चेक करते है, two digits का सबसे बड़ा नमबर कौन से है, तो यहां पर अगर आपको वो नमबर से यादर है ना, two के square, four के square, तो आपको बह 64, 88 जा 64 होगा, 9 का square, तो 99 जा 81 हो जाएगा, 10 का square, तो 10 10 जा हमारा hundred हो जाता है, तो यह आगे हमारा three digits में, हमसे question पूचा था, कि वो बड़ा से बड़ा नमबर बताए, जो एक perfect square हो, और two digits का हो, तो यह देखो, यह जो हमारा 81 है ना, यह perfect square है, यानिकि 9 का पूरा-पूरा square है, और यह two digit का भी है, यानिकि 81 is the number, जो कि हमारा perfect square है, यह हो जाएगा हमारा final answer, इसका 81, इसी तरीका सा आपको जब three digit का बोला है, जिसे अगला जो question है, question हमारा six में, हमाँ पर three digit का बोला है, तो three digit में देखो, कहां से खहां तक के number आ जाते है, 100 से लेकर के हमारे, पूर 900 आ जाएगा, होगा की नहीं होगा, 33 जा 9 हो जाएगा, और 00 के 900 बन गया, तो डायर्ट आप यहीं सी start करो, 30 से multiply करने के start करो, उसे पहले करने को कोई फैदा है नहीं, तो हमको पता है, प्रेपको 900 लाना है, तो हम 3 multiply 3 करेंगे, तो 9 आ जाएगा, और 00 मिल गर के 900 बन अब 31 का चेक कर लेते हैं, तो 31 multiply 31 कितना होता है, यह मुझे भी याद नहीं है, हमको multiply करके देखना पड़ेगा, 1 1 जा 1, 1 3 जा 3, 3 1 जा 3, और 3 3 जा 9, तो हो जाएगा हमारा 1, 3 और 3 6, और यह 9, यहीं कि 961 होगे 31 का square, चेक कर लेते हैं 32 का कितना होता है, ठीक है, तो 32 का square, यानि कि 32 multiply 32, multiply करके चेक करो, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, उस तरीके से 32 हो जाएगा हमारा 6, और 3 3 जा 9, तो होगे 4, 6, 6, 12 का 2 कारी होगे 1, 9 और 110, यानि कि 1024, यह कितना डिजिका हो गया, 4 जीट का हो जा रहा है, हमको कितना डिजिका बोला था, 3 जीट का बोला था, यानि कि हमारा तो 961 है न, वो बड़ा से बड़ा नंबर है, 3 जो कि एक परफेक्ट स्कार है, तो यह रहा काम आपको फेर में नहीं करना, इसको आपको रॉफ में चेक कर लेना है, पीछे साट जाकर करके, और यहाँ पर यहाँ पर आड़ेट आपको एंसर लिख लिख लेना है, कि 961 is the smallest सब्सक्राइब करना है, यह पर आपको समझ में आगे होगा कैसे साल करेंगे, क्वेशन पर 5 और 6 उसके लावा फोर ही बता जिए मैंने, बिलेंगे नेक स्टूडियो में जहां पर मैं आपको आगे जो क्वेशन से एक्ससाइज 3 में वो समझा दूंग इसी तरीके से बेसी कॉंसेट के साथ, उनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कहीं भी आपको सर्च करके परिसान होने की जुरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक्स मौझूद है, थैंक यूफर वाच्चिंग